So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं CLASS-10TH SOCIAL SCIENCE का mass media in 20th century का नेक्स्ट वीडियो। इसके स्टार्टिंग वाले वीडियोस में हमने देख लिया था कि किस तरीके से पूरे वर्ल्ड में प्रिंटिंग मीडिया जो है आया, किस तरीके से प्रिंटिंग मीडिया न्यूज को स्प्रेड करने का एक मीडियम बन गया था, किस तरीके से गवर्नमेंट ने उस पर टैक्सेस इंप्लाई किए, किस तरीके से लोगों ने उसका विरोध किया, ये सब हमने देख लिया था। हमारे इंडिया में किस तरीके से प्रिंटिंग मीडिया आया, हमारे छत्तीसगढ़ में कैसे आया, ये सब चीजें हमने डिस्कस कर ली थी। अब उस प्रिंट मीडिया से एक स्टेप आगे जाकर जो पूरे वर्ल्ड में डेवलपमेंट हुआ है उसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। तो हम लोग अब देखने वाले हैं कि ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रिंटिंग मीडिया के कंपैरिजन में कैसे फास्ट है, कैसे कन्वीनियंट है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं जो कि डेवलप हुआ था, जिसका नाम है टेलीग्राफ। ठीक है, अब ये टेलीग्राफ क्या है, देखो, the invention of telegraph by Samuel Morse, इसका नाम आपको याद रखना है, सैमुअल मोर्स का नाम याद रखना है कि इन्होंने टेलीग्राम का क्या क्या, सॉरी टेलीग्राम नहीं, टेलीग्राफ का जो है क्या क्या था, इन्वेंशन किया था। In 1837 made it possible to convey information instantaneously by electrical signals via transmission lines. इन्होंने सबसे पहले 1837 में यह पॉसिबल किया कि हम लोग किसी भी इंफॉर्मेशन को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स के थ्रू क्या कर सकते हैं, एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर कर सकते हैं, और किसके हेल्प से, ट्रांसमिशन लाइंस के हेल्प से। जिस तरीके से आज आप लोगों के घर में इलेक्ट्रिसिटी वायर्स के थ्रू आती है ना, उसी तरीके से ट्रांसमिशन लाइनें होती थी उस टाइम पे। उस ट्रांसमिशन लाइनों के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, इंस्टेंटेनियसली तुरंत ऑन द स्पॉट एक इंफॉर्मेशन को दूसरे जगह ट्रांसफर कर सकते हैं। Telegraph machine helped newspaper gain access to more news. Time is the most important element in the collecting news. अब जब ये टेलीग्राफ का इन्वेंशन हुआ तो न्यूज को कलेक्ट कर पाना और ज्यादा आसान हो गया और जल्दी से कलेक्ट हो गया, ज्यादा न्यूज कलेक्ट हो गए। अब आप खुद सोचो, जैसे आपकी एक न्यूज़पेपर एजेंसी है, मान लो व्हाट्सएप नहीं है, मोबाइल नहीं है, कोई भी ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम नहीं है, तो किसी कोने में अगर कोई घटना हो रहा है, कोई इंसिडेंट हो रहा है, तो उसको आप तक पहुँचने में क्या लगेगा, काफी ज्यादा टाइम लगेगा। कोई आदमी होगा जो पहले उस इंसिडेंट को देखेगा, फिर दूसरे आदमी को बताएगा, फिर दूसरा तीसरे को बताएगा, तीसरा फिर आपके पास आएगा। ऐसे में तो बहुत ज्यादा टाइम निकल जाएगा। और न्यूज में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है टाइम का। सही टाइम पे अगर आपको न्यूज नहीं मिला, किसी दूसरे पर्सन को न्यूज मिल गया या दूसरे एजेंसी को न्यूज मिल गया, तो फिर वो आपके लिए यूजलेस है। तो इसीलिए बोल रहा है कि जब टेलीग्राफ का इन्वेंशन हुआ मशीन का, तो तुरंत क्या होने लगता था, टेलीफोन के थ्रू या किसी भी तरीके से जो है, अ, ट्रांसमिशन लाइनों के थ्रू जो है एक जगह का इंसिडेंट तुरंत न्यूज एजेंसी को तुरंत मिल जाती थी।
और पहले कम इंफॉर्मेशन मिलती थी क्योंकि रिसोर्सेज कम थे, अब रिसोर्सेज ज्यादा होते जा रहे तो न्यूज भी ज्यादा मिलते जा रहा है। For example, a newspaper that publishes the latest political news or the rise and fall of cotton price in the market is more likely to sell in the larger number. देखो अभी क्या है, किसी न्यूज़पेपर के लिए सबसे ज्यादा कमाई का जरिया क्या हो सकता है? कमाई का जरिया ये हो सकता है कि अभी पॉलिटिकल न्यूज क्या है वो इंपॉर्टेंट है, या कॉटन के जो प्राइस है वो कितने ऊपर नीचे हो रहे हैं मार्केट में, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लोगों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है? लोगों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि कॉटन की प्राइस कितनी कम हो रही है और कितनी ज्यादा हो रही है, ताकि लोग उसको खरीद सकें, ठीक है। The rapid dis, uh, dissemination of information by telegraph leads to a leveling of prices in the market. Information thus become a crucial input of the industrialist and the traders. अब इससे क्या हो गया, जैसे टेलीग्राफ होता था तो सबको स-, मिल जाता था प्राइस का कि आज कॉटन की प्राइस सौ रुपए है, तो सबको पता चल जाता था, तो सबके सब क्या कर सकते थे, एक साथ परचेज भी कर सकते थे। तो प्राइस की स्टेबिलिटी भी क्या होने लगी, एक तरीके से जो है मेंटेन होने लगी। पहले अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग प्राइस था, जो जल्दी आएगा उसको सस्ते में मिल जाएगा, जो लेट से आएगा उसको महंगे में मिलेगा, ऐसा कुछ इस तरीके का सिस्टम चलता था। लेकिन अब तो पूरे टेलीग्राफ के थ्रू पूरे सब लोगों को एक ही साथ पता चल जाएगा ना, कि फोन से पता चल जाएगा कि अरे कॉटन की प्राइस इतनी है या टमाटर की प्राइस इतनी है। तो अब प्राइस क्या होने लगा, सबके लिए लेवल होने लगा। पहले प्राइस का लेवल क्या था, अलग-अलग था, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिर्फ आपको टेलीग्राफ के थ्रू ये बताना चाहता हूँ, ये टेलीग्राफ का जो है मेरिट क्या है। सबसे पहले तो न्यूज जो होता था बहुत फास्ट जाता था और सही न्यूज लोगों को सही टाइम पे पहुंच जाती थी। जैसे पॉलिटिकल न्यूज है, पॉलिटिकल न्यूज अगर लोगों तक ना भी पहुंचे तो कोई उतना इंपैक्ट नहीं करेगा आम आदमी को, लेकिन कॉटन के प्राइस, सब्जी के प्राइस, शुगर की प्राइस, किसी चीज की प्राइस कितनी बढ़ रही है, कितनी घट रही है, अगर ये लोगों को न्यूज मिलेगा तो वो ज्यादा इंपैक्ट करेगा उनके लाइफ्स को। तो टेलीग्राफ ने क्या किया, एक तो सही न्यूज पहुंचाया, फास्ट न्यूज पहुंचाया, प्राइस का लेवलिंग किया। अब रिसोर्सेस के लिए इधर उधर भागना नहीं पड़ता था, बड़े आराम से सारी इंफॉर्मेशन जो है एक ही जगह पर क्या होते थे, मिल जाते थे। तो ये क्या है आपका टेलीग्राफ का जो है क्या है, फायदा है। टेलीग्राफ का डीमेरिट क्या है कि ये सिर्फ ट्रांसमिशन लाइनों के थ्रू ही भेजा जा सकता था, मतलब हर जगह पर ये अवेलेबल नहीं था। अब आगे देखते हैं टेलीफोन, ठीक है। टेलीफोन के थ्रू क्या है, Graham Bell invented the telephone in 1876-77. The device allows us to talk with each other via wire even if we are hundred, if we are hundred, uh, hundreds of mile apart. देखो ग्राहम बेल ने जो है क्या किया था, 1876 और 1877 के आसपास जो है इन्होंने टेलीफोन का इन्वेंशन किया।
टेलीफोन का इन्वेंशन करने से क्या पॉसिबल हुआ कि अगर मैं आज यहाँ बैठा हूँ भिलाई में और मेरा कोई एक फ्रेंड है जो अमेरिका में है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, उसको विद इन द सेकंड क्या कर सकता हूँ, आराम से उससे बात जो है कर सकता हूँ। ये तो टेलीफोन है। आज के डेट में तो हमारे पास मोबाइल फोन आ गया है और ज्यादा फास्ट है और तुरंत वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं हम लोग, देख सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग देख सकते हैं। तो ये सब जो है ग्राहम बेल ने पहले स्टार्ट किया था, फिर उसमें आगे चलकर इन्वेंशन जो है होते गए। Within the few years of its invention, telephony was widely used across the world, including India. जैसे ही ये टेलीफोन ग्राहम बेल ने इन्वेंट किया, अब धीरे-धीरे पूरे वर्ल्ड में जो है ये फैलने लगा। Many large companies began laying a network of transmission lines and manufacturing the equipment to open voice communication on a global scale. अब बहुत सारी कंपनियां जो ऐसे होती थी, जैसे आज के डेट में आपका जियो है, एयरटेल है, वोडाफोन है, आइडिया, इस तरीके से उस समय भी बहुत सारी कंपनियां थी जिन्होंने क्या किया, ट्रांसमिशन लाइनें बिछाना चालू किया। क्योंकि टेलीफोन जो होता था वो वायरलेस नहीं होता था। जैसे अभी आज के डेट में आपका मोबाइल फोन जो है वायरलेस है, आपको किसी वायर से कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो टेलीफोन होता था, आप लोगों ने देखा होगा, अगर आपके घर में रहा होगा तो वो कनेक्शन एक एंटीना से लगा होता था, फिर वो एंटीना के थ्रू क्या होता था, कम्युनिकेशन होता था। तो इसके लिए ट्रांसमिशन लाइनों की जरूरत पड़ती थी। तो बहुत सारी कंपनियां थी जो कि बिजनेस करना चालू कर दी, किस पर्पस के लिए, ट्रांसमिशन लाइनें बिछाकर और लोगों को टेलीफोन पहुंचाने के लिए। नेक्स्ट है, उससे भी टेलीफोन से भी ज्यादा फास्ट न्यूज को ट्रांसमिट करने का एक मीडियम बन गया रेडियो। टेलीफोन से आप मैक्सिमम कितने लोगों को फोन करके न्यूज बता पाओगे, दस लोगों को, बीस लोगों को। लेकिन रेडियो के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, एक साथ जो है हजारों लोगों को जो है क्या कर सकते हैं, एक न्यूज जो है स्प्रेड कर सकते हैं। ठीक है, जैसे एक न्यूज रेडियो रखा हुआ है, एक न्यूज चल रही है, उसके आसपास पूरे गांव वाले बैठे हैं, तो एक ही साथ उस गांव वाले को न्यूज पता चल जाएगा कि नहीं पता चल जाएगा। तो टेलीग्राफ से ज्यादा फायदेमंद कौन सा, टेलीफोन था। टेलीफोन से ज्यादा फायदेमंद कौन सा है, रेडियो है, क्योंकि ज्यादा फास्ट न्यूज का ट्रांसमिशन हम लोग कर सकते हैं। <clears throat> Wireless radio allows voice communication without a network of transmission line. Such wireless communication via radio wave made it easier to broadcast information across the world. देखो, टेलीग्राफ हो चाहे टेलीफोन हो, इन दोनों में कम्युनिकेशन के लिए हमें ट्रांसमिशन लाइनों की जरूरत पड़ती थी। जब रेडियो का इन्वेंशन हुआ तो रेडियो का इन्वेंशन हुआ तो ऐसे ट्रांसमिशन लाइनों की कोई जरूरत नहीं थी। तो ये एक तरीके से मिरेकल ही था कि बिना लाइनों के हम लोग क्या कर सकते हैं, न्यूज का ट्रांसमिशन जो है कर सकते हैं। और ये पॉसिबल कैसे हुआ, ये पॉसिबल हुआ, आपने इन्वायरमेंट में पढ़ा होगा या साइंस में पढ़ा होगा कि हमारा जो इन्वायरमेंट है ना, उसमें बहुत सारे अलग-अलग लेयर्स हैं।
उसमें जैसे आपने स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर, मेसोस्फीयर इस तरीके से, तो एक जो लेयर है ना उसमें रेडियो वेव्स होते हैं। रेडियो वेव्स मतलब आप साइंस, ये बहुत डिटेल्स वाला टॉपिक है, इलेवन ट्वेल्थ के फिजिक्स में डिटेल में है। तो बस आप ये समझ लो कि एक तरीके से एक मीडियम हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है जिसमें अगर हम लोग सिग्नल भेजेंगे तो उस लेयर तक वो सिग्नल जाएगा, फिर रिफ्लेक्ट होकर वापस आ जाएगा। जैसे आप ये समझो, जैसे एक मिरर रखा आपने, एक मिरर में आपने टॉर्च जलाया तो मिरर पर लाइट आएगी और वो रिफ्लेक्ट होकर दूसरे कोने में जाएगी। सेम प्रिंसिपल होता है रेडियो का, सिंपल वर्ड में। लेकिन अभी रिफ्लेक्शन का मीडियम कहाँ है? एटमॉस्फेयर है। तो देखो, बिना ट्रांसमिशन लाइनों के इंफॉर्मेशन का शेयरिंग पॉसिबल हुआ और इसको किसने पॉसिबल किया? मार्कोनी ने। ये इटली के जो है एक बहुत बड़े जो है साइंटिस्ट थे, ठीक है, गुग्लिनो मार्क, मार्कोनी। इन्होंने जो है इसको क्या क्या पॉसिबल किया। Made history when he uh, when he first establishes wireless transmission across the Atlantic Ocean in 1901। और इन्होंने जो है न्यूज का स्प्रेड कहाँ पे किया? अटलांटिक ओशन में। अटलांटिक ओशन मतलब बहुत दूर, 1901 में। Prior to this, communication was only possible through the network of transmission line. Initially, radio communication was used only by military and ships on the high seas, but radio developed into the mass communication medium after 1920. पहले जो है क्या होता था कि पहले न्यूज का ट्रांसमिशन कैसे पॉसिबल हो पाता था? ट्रांसमिशन लाइनों के थ्रू ही हो पाता था। लेकिन जैसे ही रेडियो आया, बिना ट्रांसमिशन लाइनों के ही क्या होने लगा, हमारा न्यूज जो है स्प्रेड होने लगा। तो ये बहुत बड़ा अच्छी बात थी हमारे लिए। और स्टार्टिंग में जो रेडियो के थ्रू कम्युनिकेशन जो यूज होता था वो मिलिट्री और शिप्स के लिए ही यूज होता था, ठीक है। मिलिट्री लोगों को सूचना पहुंचाना है कि यहाँ पे दुश्मन है, यहाँ से मूव करो, यहाँ आओ, इस, इस तरीके से काम करने के लिए, और शिप्स को रूट्स बताने के लिए जो है कि हम यहाँ पर हैं, यहाँ से हमारा शिप खराब हो गया या यहाँ से हमें ये करना है, इस तरीके के पर्पस के लिए जो है पहले रेडियो का यूज होता था। लेकिन 1920 में मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो है अब पूरी दुनिया में एक तरीके से अवेयरनेस आ गई कि पूरी दुनिया में क्या चल रहा है, अमेरिका में क्या चल रहा है, जर्मनी में क्या चल रहा है, जापान में क्या चल रहा है, लोगों को सुनने की इच्छा होने लगी। तो इसीलिए रेडियो जो है 1920 में जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो है क्या होने लगा, पॉपुलर होने लगा और एक बहुत बड़ा मास कम्युनिकेशन का मीडियम बन गया। मास कम्युनिकेशन मतलब लार्ज नंबर ऑफ लोगों को इंफॉर्मेशन कन्वे करने का, ट्रांसमिट करने का बहुत बड़ा मीडियम जो है बन गया। आगे देखते हैं, the number of radio broadcasting station in America grew rapidly after the end of First World War. Many of these were illegal broadcasting station running without a license from the government. जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, अमेरिका में वैसे भी पढ़े लिखे लोगों का नंबर काफी ज्यादा था उस समय भी, तो वहां पे जो है रेडियो का जो है रेडियो स्टेशन जो है क्या होने लगे, बहुत तेजी से ग्रो करने लगे, ठीक है।
इसमें से बहुत सारे स्टेशन ऐसे होते थे जो इलीगल होते थे। ऑब्वियस सी बात है भाई, अगर आपको कोई एक रेडियो स्टेशन ओपन करना है तो आज मन किया आपने घर में रेडियो लगा लिया, चालू कर दिया, ऐसा तो होता नहीं है। गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है। तो उस समय रेडियो की पॉपुलैरिटी इतनी हो चुकी थी कि लोग बिना लाइसेंस लिए इलीगल तरीके से क्या करते थे, रेडियो स्टेशन जो है ओपन करते थे। सोच सकते हो कितनी पॉपुलैरिटी थी। By 1930 radio broadcasting cover 40 percent of America homes. 1930 आते आते तक पूरे अमेरिका में 40 परसेंट लोगों के पास या 40 परसेंट घरों में जो है रेडियो का कवरेज जो है हो गया था। Most radio station initially broadcast only music program but later began adding plays, comedies, discussion and education program to their broadcasting schedules. पहले स्टार्टिंग में रेडियो में क्या जब भी कोई चीज नई आती है तो वो कुछ बेसिक चीजों से स्टार्ट होती है, लेकिन धीरे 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 वो ग्रो करते जाती है, फिर बहुत सारे उसमें फीचर्स जो है ऐड होते जाते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने पहले वीडियो बनाना चालू किया था आप लोगों के लिए यूट्यूब में मैथ्स का, फिर मुझे लगा कि मैथ्स के साथ साइंस का भी बनाना चाहिए, आप लोगों को क्वालिटी वीडियो की जरूरत है। फिर मैंने जैसे जैसे साइंस पढ़ाना चालू किया, फिर मुझे लगा कि यार सोशल का भी बनाना चाहिए, CLASS-10TH का बनाना चाहिए। अब मैं सोच रहा हूँ कि पूरा नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ का फिर से स्टार्ट करूँ। तो इस तरीके से जब स्टार्टिंग होती है तो किसी बेसिक चीज से स्टार्ट होती है, फिर धीरे धीरे उसमें ऐड होते जाता है। तो उसी तरीके से जब अमेरिका में पहले रेडियो स्टेशन स्टैब्लिश हुए थे तो पहले वो सिर्फ और सिर्फ क्या करते थे, म्यूजिक प्रोग्राम्स बजाते थे, गाना बजाते थे। लेकिन बाद में फिर कुछ ड्रामा, कुछ कॉमेडी, कुछ डिस्कशन, कुछ एजुकेशनल प्रोग्राम, इस तरीके से जो है धीरे धीरे क्या होने लगा, उसमें एड अप होने लगा शेड्यूल में। During the Second World War, radio became the main channel to broadcast news about the war and air program to generate support for the war effort. Second World War के समय 1939 से 1944 तक की जो है, ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम है। इस समय तो रेडियो की इंपॉर्टेंस और बढ़ गई थी। क्यों बढ़ गई थी? क्योंकि कोई भी न्यूज अगर भेजना है, जैसे कहीं पर बम्बार्डिंग होने वाली है, तो आप उस एरिया के लोगों के रेडियो में ये भेज दो कि आप यहाँ से भाग जाओ, यहाँ पे बम्बार्डिंग होने वाली है, यहाँ पे दुश्मन का कब्जा होने वाला है, आप यहाँ से चले जाओ। तो इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरे जगह लार्ज नंबर में भेजने का बहुत बड़ा मीडियम जो है बन गया था। Radio also become a powerful instrument for political and election propaganda during this period. Obvious सी बात है भाई, जब इलेक्शन होगा तो इलेक्शन में जो है कैंपेन की जरूरत पड़ती है, तो लोगों को जो है कैंपेन तक अब घर घर जाकर तो नहीं कर सकते ना, हर घर में जाकर पॉसिबल नहीं है। तो रेडियो के थ्रू जो है क्या होने लगा, कैंपेनिंग होने लगा पॉलिटिकल इलेक्शंस का, ठीक है। इससे नेशनलिस्ट की फीलिंग भी लोगों में आने लगी। जैसे अमेरिका अपने यहाँ के लोगों को बोलेगा कि अमेरिका हार रहा है, रेडियो के थ्रू हमें बहुत सारे पैसों की जरूरत है, बहुत सारे लोगों की जरूरत है, तो अमेरिका के लोग क्या करेंगे, उसमें भर्ती होंगे, पैसा देंगे कि नहीं, अपने कंट्री को सपोर्ट करेंगे कि नहीं, ऑब्वियस सी बात है करेंगे, ठीक है। वही चीज यहाँ पर बोला जा रहा है कि पॉलिटिकल न्यूज का भी हो गया था और नेशनलिस्टिक फीलिंग को और लोगों तक पहुंचाने का भी मीडियम रेडियो बन गया था।
Radio broadcasting spread to the other industries countries after 1920 with the number of radio station growing in France, Belgium, Germany, Russia, Italy. इस सिर्फ़ यूएसए में रेडियो स्प्रेड नहीं हुआ, रेडियो का स्प्रेड अलग अलग जगहों पर भी हुआ, फ्रांस में हुआ, बेल्जियम में हुआ, जर्मनी में, रशिया, सब जगह हुआ। इंडिया में जो है ऑल इंडिया रेडियो जिसका नाम है Akashvani began public broadcasting in 1930। हमारे इंडिया में भी जो है पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग कब स्टार्ट हुआ था? 1930 में जो है स्टार्ट हुआ था। The main purpose and duty of radio broadcasting was seen in the conveying news information to the people, education them, providing entertainment to them. Radio का उस समय मेन पर्पस क्या था? न्यूज़ भेजना, लोगों को एजुकेट करना और एंटरटेन करना। ये उस समय लोगों रेडियो स्टेशन का जो है क्या होता था, मेन मुद्दा जो है बन गया था। चलो एक टॉपिक और देख लेते हैं हम लोग फिल्म्स के बारे में, फिर इस वीडियो को क्लोज करेंगे, अगले वीडियो में फिर स्टार्ट करेंगे। देखो films, The Lumiere brothers screened the world's first moving picture in 1895. In those days, the movie were silent, they did not have sound or voice. सबसे पहले पूरी दुनिया में जो मूवी, जो फ़िल्म जो स्टार्ट की गई पिक्चर वाला जगह, पिक्चर वाला मूवी, ठीक है, तो वो किसने स्टार्ट किया था? ल्यूमियर ब्रदर्स ने स्टार्ट किया था 1895 में। इस समय जो है सिर्फ़ और सिर्फ़ क्या होते थे, मूवी जो होते थे वो साइलेंट होते थे, उनमें आवाज़ या कोई साउंड नहीं होता था। So the dialogue in the film were written as the subtitle, और जो भी डायलॉग, जो भी स्टेटमेंट होते थे वो सबटाइटल, जैसा आज हॉलीवुड मूवी देखते हो तो सबटाइटल होता है ना, उसी तरीके से सबटाइटल के थ्रू जो है लोगों तक जो है ये पहुँचता था। This medium became so influential and popular that many countries across the world began producing film and building countless theaters to screen them. In India, the first film called Raja Harishchandra was produced by Dada Sahab Phalke in 1913. देखो, ये इतना रेडियो से भी, रेडियो में तो सिर्फ़ हम लोग आवाज़ सुन पाते थे, फ़िल्म में हम लोग क्या करते थे, पिक्चर देख पाते थे, लोगों का मूवमेंट देख पाते थे। तो ये लोगों में और भी ज़्यादा पॉपुलर हुआ और देखते देखते बहुत सारे कंट्रीज़ में जो है क्या होने लगे, थिएटर्स जो है ओपन होने लगे। उसी उसी कन, उसी पीरियड में हमारे इंडिया में भी एक एक बहुत बड़े आदमी थे जिनका नाम है दादा साहब फाल्के। इन्होंने सबसे पहले जो है एक मूवी बनाई थी जिसका नाम है राजा हरिश्चंद्र। 1913 में ये मूवी जो है बनी हुई थी, ठीक है। इसीलिए आज देखोगे आप बॉलीवुड में जो है आर्ट्स के फ़ील्ड में, कला के फ़ील्ड में जो है दादा साहब फाल्के अवार्ड मिलता है, क्योंकि दादा साहब फाल्के ही पहले आदमी थे जिन्होंने ये मूवी जो है पहली बार क्या की थी, बनाई थी। Making film is expensive and there is no guarantee that they will recover their investment after being screened to the public. देखो मूवी बनाना कोई मज़ाक नहीं है, मूवी बनाने के लिए आपको बहुत सारे खर्चे करने पड़ते हैं और इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आप मूवी बनाओगे और पब्लिक को पसंद आएगी तो आपको पैसा मिल जाएगा। कई सारे मूवी करोड़ों रुपए में बनती है और डूब जाती है, ठीक है। That is why film production also began to attract the wealthy capitalistic who could invest there in production. अब यहाँ पर भी कैपिटलिस्ट लोगों की ज़रूरत पड़ेगी जिनके पास बहुत सारा पैसा होगा, वही लोग लॉस को झेल सकते हैं। कोई नॉर्मल आदमी तो इतना खर्चा करके लॉस नहीं उठा सकता ना।
But these capitalistic began controlling the content of film and the social political ideas and propaganda. अब वही चीज़ हुआ जैसे प्रिंट मीडिया में होता था, जो बड़े-बड़े रईस लोग होते थे वो न्यूज़पेपर को क्या करते थे, एडवर्टाइजमेंट देते थे और वही लोग कंट्रोल करते थे। सेम चीज़ हुआ कहाँ पे, आ, ये आपका फ़िल्म में भी। फ़िल्में जो बनती थी उसके लिए पैसे की ज़रूरत होती थी, पैसे बड़े लोग लगाते थे और कौन सी टाइप की मूवी बनेगी, किस तरीके का गाना बजेगा, किस तरीके की एक्टिंग होगी, वो इन्हीं लोग डिसाइड करते थे। And like newspaper and magazine, film to become a medium of advertising consumer goods and propagating consumer lifestyle. अब ऑब्वियस सी बात है, फ़िल्मों में जो चीज़ दिखाई जाएगी लोग उसको कॉपी करेंगे, उनका रहने खाने का सब स्टाइल जो है धीरे धीरे क्या होने लगा, चेंज होने लगा। Given the high cost of producing film began to produce a few select centers uh, around the world in India, Bombay, Madras are uh, among the main film production centers. हमारे इंडिया में जो है मुंबई हो गया और आज का मद्रास हो गया, चेन्नई हो गया, जहाँ पर जो है क्या होने लगा था, फ़िल्म सेंटर जो है बनने लगे थे। Most of the film screened in Britain, America and many other countries across the world are produced in Hollywood. Starting में जो भी मूवीज़ बनती थी वो सब कहाँ बनती थी, हॉलीवुड में जो है बनती थी। This centralization of culture is now giving rise to the fear of culture imperialism. अब इसके कारण से क्या होने लगा, एक एक कंट्री का कल्चर जो है दूसरे कंट्री में जाने लगा, ठीक है, दूसरे कंट्री का कल्चर तीसरे कंट्री में जाने लगा, तो कल्चरल मिक्स होने का प्रॉब्लम भी जो है यहाँ पर थोड़ा थोड़ा जो है स्टार्ट जो है होने लगा। लोग अमेरिका के कल्चर्स को जो है ज़्यादा फॉलो करने लगे, इस तरीके के प्रॉब्लम जो है वहाँ पर आने लगे। उसके बाद जो फ़िल्म होती थी ना, वो क्या होती थी, बोलते हैं ना कि फ़िल्म जो होता है वो समाज का आईना होता है। तो उस समय क्या चल रहा है सोसाइटी में, इसको भी कौन दिखाता था, मूवी दिखाता था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय जो है बहुत सारी ऐसी मूवीज़ बनी थी जो कि क्या थी, देशभक्ति थी। देशभक्ति मतलब लोगों को जो है क्या करना क्या मोटिवेट करने के लिए कि लोग आर्मी में जाएँ, अपने आर्मी को सपोर्ट करें, इस तरीके के मूवी जो है बनने लगी थी। लेकिन वॉर के बाद ऐसी मूवीज़ बनने लगी थी जिसके कारण से जो है क्या होने लगा था, लोगों में किस तरीके से डिस्क्रिमिनेशन होता है, किस तरीके से लोग एक दूसरे से वॉर करते हैं, इस तरीके के जो है मूवीज़ जो है उस समय बनने लगी थी। ठीक है, एग्जाम्पल के जैसे racial prejudices and international tensions existing during the era of Cold War war uh, clearly reflect in the James Bond film made during the period in India to film made different eras reflected the social and political life of their times. जो भी मूवी जिस टाइम पे बनती है उस समय कहीं ना कहीं सोसाइटी में उस तरीके के थिंकिंग, उस तरीके के कंसेप्ट जो है चलते हैं, तभी वो मूवी बनती है। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ और कोल्ड वॉर वॉर स्टार्ट हुआ था, तो जेम्स बॉन्ड की बहुत सारी मूवीज़ बनी थी, जेम्स बॉन्ड जासूसी वाली। तो वो जासूस वाली मूवी कब बनी थी, उस समय ऐसा सिचुएशन था, अमेरिका के लोग रशिया में जाकर जासूसी करते थे, रशिया के लोग अमेरिका में जाकर जासूसी करते थे, तो उस समय ऐसा सिचुएशन चलता था। इसी तरीके से जेम्स बॉन्ड की मूवी भी उस तरीके से जो है होती थी जासूस वाली। हमारे इंडिया में भी उस तरीके के ऐसी मूवीज़ बनने लगी थी, जैसे उस तरीके के फैक्ट्री में हड़तालें होने लगी थी, फैक्ट्री का जो यूनियन ट्रेडर्स होता है, जैसे आपने मिथुन, अमिताभ बच्चन ये सब की मूवीज़ देखी होंगी, ये कहीं फैक्ट्री में काम करते थे, फिर फैक्ट्री के जो है लीडर जो फैक्ट्री के जो वर्कर्स होते थे उनका नेता बन जाते थे। इस तरीके की मूवीज़ आपने देखी होगी। तो जिस समय जैसी मूवी बनती है आप बिल्कुल एक तरीके से ध्यान में रखना है उस समय इंडियन सोसाइटी हो या कहीं की भी सोसाइटी हो, इस तरीके का कंसेप्ट जो है वहाँ पर बिल्डअप है करंट सिचुएशन में, इसीलिए ऐसी मूवीज़ जो है बन रही हैं करके, ठीक है? तो अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे टेलीविज़न के बारे में, तब तक आप अच्छे से वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।